आपने अक्सर देखा होगा कि कोई भी लड़की अपने प्यार को किसी और लड़की के साथ बांटना बिल्कुल भी नहीं चाहती। प्यार तो दूर, दोस्ती में भी लड़की अपनी खास दोस्तों को किसी और के करीब जाते नहीं देख पाती। लेकिन अब जमाना बदल रहा है। अब प्यार को पाने का जुनून लोगों में कुछ ऐसा हो गया है कि वो अपने प्यार को ही बांट दे रहे हैं, उसका बंटवारा कर दे रहे हैं, और वो भी सिर्फ और सिर्फ इस वजह से ताकि वो अपने प्यार के साथ रह सके, अपने प्यार को पा सके। यानी कि अब सौतन सौतेला जैसा कुछ भी नहीं रहा। अब तो बस लोग इतने ज्यादा सेल्फिश हो गए हैं कि अपने मतलब के लिए अपने प्यार का भी बंटवारा कर देते हैं। ऐसा ही एक लड़की ने किया है। कहते हैं एक लड़की की दुश्मन एक लड़की ही हो सकती है, लेकिन कभी किसी लड़की की दोस्ती के बारे में कुछ कहा, खास कहा नहीं गया। इसलिए एक मोहतरमा ने सोचा कि कुछ ऐसा किया जाए जिससे प्यार की मिसाल भी कायम रहे और दोस्ती की दोस्ती भी रह जाए। और अब वो मोहतरमा अपनी दोस्ती की खातिर अपने प्यार को छोड़ देंगी, ऐसा आप बिल्कुल भी मत सोचिएगा। बल्कि लड़की ने तो अपनी दोस्ती को कायम रखने के लिए अपने पति से ही अपनी दोस्त की शादी करवा दी है और खुद भी कर लिया है। यानी कि एक लड़का दो लड़की, और तीनों ने आपस में शादी कर ली। तो चलिए फिर आगे सेगमेंट में आपको हम बताते हैं इस Ajab Prem ki Gajab kahani के बारे में। लेकिन उसके पहले नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे सेगमेंट अजब गजब में, और मैं आपके साथ वंदना पांडे। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, भले उसके लिए हम अपने प्यार की बलि चढ़ा देंगे, और बलि का बकरा कोई और नहीं, खुद का शौहर बनेगा। ये तो बेचारे इस व्यक्ति ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसकी ही पत्नी अपनी दोस्ती के लिए अपने ही शौहर को किसी और का शौहर बनने देगी, और बाद में अपनी पत्नी धर्म भी निभाएगी वो, और उसके बाद दोस्त भी एक साथ, यानी कि दोस्ती भी निभाएगी। और ऐसा हुआ है वो भी ऐसी जगह जहां कुछ भी हो सकता है। कुछ भी का मतलब अजब गजब, यानी कि पाकिस्तान में। खबर पाकिस्तान के मुजफ्फरगढ़ की है, जहां दो दोस्त हैं। एक का नाम शहनाज है, दूसरी नूर है। और शहनाज और नूर की दोस्ती ऐसी है कि इन दोनों के बीच बेचारा एजाज नाम का एक व्यक्ति फंस गया है। अब भाई साहब फंसे हैं या फिर वो खुशी-खुशी एक साथ दोनों लड्डू खा रहे हैं, ये तो वही बताएंगे। फिलहाल हम आपको ये पूरा मामला अच्छे से समझाते हैं। तो एक YouTube चैनल से बातचीत के दौरान शहनाज ने ये बताया है कि कैसे उनकी शादी उनके पति यानी कि एजाज से हुई थी, लेकिन शादी के बाद वो अपनी बेस्ट फ्रेंड नूर को सबसे ज्यादा मिस करती थी। हालांकि वो हमेशा उनसे मिलने आया करती थी, लेकिन शहनाज नूर का साथ हमेशा हमेशा के लिए चाहती थी। आंखों के सामने वो अपनी दोस्त को रखना चाहती थी और अपने शौहर के साथ भी उन्हें रहना पसंद था। अब ये जानने के बाद ये समझना मुश्किल है कि एजाज की ये खुशकिस्मती है या फिर बदकिस्मती, क्योंकि अगर उसका कोई और भाई होता तो नूर की शादी उससे हो जाती, लेकिन कोई भाई होगा नहीं तो पत्नी बेचारी क्या करे। शहनाज से रहा नहीं गया और उसने जैसे तैसे नूर को अपने पति से शादी करने के लिए मना लिया।
बाकी बात एजाज की करें तो उनके तो बल्ले बल्ले ही मानो। अब पत्नी किसी और से शादी कराने के लिए जोर जबरदस्ती करने लगी है तो फिर एक अनार के लिए अगर सौ बीमार हैं तो फिर उस अनार को उससे क्या ही तकलीफ, तकलीफ तो जो बीमार है उनको होगा। लेकिन यहाँ जो बीमार है वो काफी ज्यादा खुश है, यानी कि शहनाज ने अपनी दोस्त नूर की शादी अपने शौहर एजाज से करा दी और अब तीनों खुशी-खुशी अपनी जिंदगी जी रहे हैं। शहनाज के दो बच्चे हैं, वहीं नूर का भी एक बच्चा है और दोनों महिलाएं अपनी दोस्ती को लेकर ये भी कहती हैं कि भले वो अपने शौहर से लड़ भी ले लेकिन आपस में कभी लड़ाई नहीं करती। अब इसे दोस्ती की नई मिसाल कहें या फिर सौतन की नई परिभाषा, ये आप डिसाइड कीजिए और कमेंट में बताइए। और अगर आपको सोचने में ज्यादा तकलीफ हो रही है तो बिल्कुल भी परेशानी मत उठाइए, तो वीडियो को शेयर कीजिए ताकि बाकी लोग आपकी मदद कर सके ये डिसाइड करने में कि इस नए जमाने में क्या दोस्ती की ये नई परिभाषा है या फिर सौतन की नई परिभाषा कायम करने की शहनाज, नूर और एजाज ने कोशिश की है। कमेंट में बताइए। बाकी फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।